Kalicharan की गिरफ्तारी पर CM Bhupesh Baghel ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी उसके नेता Kalicharan की गिरफ्तारी से खुश है या नाराज है, ये बताएं। हमारे सहयोगी मोहित राज दुबे ने मुख्यमंत्री Kalicharan की गिरफ्तारी के साथ साथ उत्तर प्रदेश चुनाव और छत्तीसगढ़ से जुड़े कई अन्य मसलों पर खास बातचीत की।
छत्तीसगढ़ के यशस्वी मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel जी खास बातचीत के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। एक ऐसे मुख्यमंत्री जो लगातार वो छत्तीसगढ़ से लेकर उत्तर प्रदेश के दौरे पर रहते हैं, लगातार एक्टिव मोड में दिखाई देते हैं। खास बातचीत हमसे आज ये करेंगे। सवाल बड़ा लाजमी है क्योंकि Mahatma Gandhi को अपशब्द कहने वाला व्यक्ति अंतोगत्वा ताबड़तोड़ एक्शन के बाद मध्य प्रदेश के खजुराहो से गिरफ्तार कर लिया गया है। क्या पहली प्रतिक्रिया है Bhupesh Baghel जी की, हम इनसे जानेंगे। Kalicharan तो गिरफ्तार हो गए हैं, चौदह टीमें आपने ताबड़तोड़ महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में भेजी, पहली प्रतिक्रिया क्या आपकी?
आ, मुझे खुशी है कि ऐसे व्यक्ति जो गांधी जी को गाली दिए थे और खजुराहो में जाके छुप गए थे, छत्तीसगढ़ पुलिस ने उसको खोज निकाला। मैं उन अधिकारियों को बधाई देता हूँ।
लेकिन आप, आपने तो उनको गिरफ्तार कर लिया, पकड़ लिया, लेकिन वहाँ के गृह मंत्री उस पर सवाल उठा रहे हैं, कह रहे हैं ये तरीका सही नहीं था। और इस तरीके जो Mahatma Gandhi को गाली देता हो उसको लेकर भारतीय जनता पार्टी के एक प्रदेश के गृह मंत्री के बयान को किस तरीके से आप देखते हैं?
देखिए, सबसे पहली बात है, भारतीय जनता पार्टी और उसके नेता Kalicharan की गिरफ्तारी से खुश हैं या दुखी? Mahatma Gandhi को गाली देने वाले व्यक्ति यदि गिरफ्तार हुआ है तो उससे प्रसन्न है या अप्रसन्न है? पहली बात तो ये है, प्रक्रिया तो बात की बात है और प्रक्रिया का कहीं उल्लंघन नहीं हुआ है। नियम ये कहता है कि 24 घंटे के अंदर में उसे आपको कोर्ट में प्रस्तुत करना है, प्रस्तुत हो जाएगा।
तरीके से उत्तर प्रदेश चुनाव नजदीक आता जा रहा है, योगी आदित्यनाथ सांप्रदायिक बयान देते जा रहे हैं, योगी आदित्यनाथ अब मालेगांव की बात कर रहे हैं, कहने लगे हैं कि हिंदुओं को उसमें फंसाया गया। किस तरीके से आप देखते हैं, क्योंकि वरिष्ठ पर्यवेक्षक हैं उत्तर प्रदेश चुनाव के आप?
देखिए, सबसे पहली बात यह है कि ये इनको जो हिंद-, हिंदुत्व है या इनका जो दर्शन है वो आयातित है। ये हिटलर और मुसोलिनी से प्रभावित हैं, जो विरोधियों को दबा देते हैं, कुचल देते हैं और हिंसा, घृणा और नफरत करते हैं। जबकि हमारा जो दर्शन है, हमारा जो रास्ता है, वो ऋषि परंपरा का है, भारत का है, और वो परंपरा वैदिक भी है, उपनिषद, उपनिषिक है, उ-, उपनिषद का भी काल का है, महावीर और बुद्ध का भी है, कबीर गुरु नानक देव का है, तो रामकृष्ण परमहंस का रास्ता ही है, जिन्होंने ये कहा कि किसी भी पंथ से उपासना करिए, पहुंचना तो एक ही जगह है। ये उद्घोष करने वाले दुनिया में एकमात्र संत हैं रामकृष्ण परमहंस। उसका प्रतिनिधित्व कोई करते हैं तो Mahatma Gandhi करते थे। हम उस रास्ते पर चलने वाले लोग हैं और ये लोग हिटलर और मुसोलिनी के रास्ते पर चलने वाले लोग हैं। और इसी कारण है आज भी ये लोग बैंड बाजा बजाते हैं, ये हाफ पैंट पहनते हैं, ये काली टोपी पहनते हैं। ये भारत का वाद्य यंत्र नहीं है, ये भारत के परिधान नहीं है जिसको धारण करते हैं।
भारत के, तो इसलिए इनका जो दर्शन है वो आयातित दर्शन है, ये भारतीय दर्शन नहीं है। भारत के दर्शन में करुणा है, प्रेम है, दया है, सहिष्णुता है, भाईचारा है, सत्य है, अहिंसा है। उस रास्ते पे चल, चलने की बात हमारे संतों ऋषि मुनियों ने की थी। और ये नफरत फैलाते हैं, और नफरत फैला के जो अंग्रेजों के जो सिद्धांत है डिवाइड एंड रूल, वो जाति जाति से लड़ाओ, भाई भाई से लड़ाओ, धर्म धर्म को लड़ाओ, ये उनका सिद्धांत है। इसलिए ये ध्रुवीकरण करते हैं।
राहुल गांधी ने जयपुर में कहा, जयपुर में आपको हमने देखा, उस समय आप मौजूद थे, हिंदू हिंदुत्ववादी, जो गिरफ्तारी जिसकी हुई है ये हिंदू है हिंदुत्ववादी?
जी देखिए, कोई संत महात्मा ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकते भाई। Mahatma Gandhi के बारे में सामान्य व्यक्ति भी ऐसे शब्दों का प्रयोग कभी किसी ने नहीं किया जो Kalicharan ने किया, तो वो संत कैसे हो सकते हैं? वो, वो संत के भेष में, साधु के भेष में अब क्या कह सकते, कह सकते हैं उसको? वो संत तो नहीं है। तो इसलिए ऐसे लोगों को परखने की ज़रूरत है, जानने की ज़रूरत है, और ऐसे लोगों को समाज से दूर रखने की ज़रूरत है।
लेकिन सवाल तो और पैदा होता है, मध्य प्रदेश के भीतर, छत्तीसगढ़ के भीतर, लगातार उत्तर प्रदेश के भीतर हम देख रहे हैं कि एक्शन मोड में आप दिखाई दे रहे हैं, ताबड़तोड़ आप रैली कर रहे हैं, ताबड़तोड़ लोगों से मुलाकात कर रहे हैं। क्या रणनीति होगी उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर आगे आने वाले दिनों में? प्रियंका गांधी कहती हूँ लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, किस तरीके से आप इस स्ट्रेटजी को और आगे बढ़ाएंगे?
सीधी बात यह है कि वहाँ त्रिकोणीय चुनाव होगा। मायावती जी पहले से ही, उसकी पार्टी पहले से बाहर हो गई है, लेकिन सपा है वो जाति के आधार पर वो राजनीति कर रही है, भारतीय जनता पार्टी धर्म का राजनीति कर रही है, कांग्रेस आम जनता के मुद्दों की राजनीति कर रही है, जिसमें कहते हैं किसान को पच्चीस रुपया धान और गेहूं की कीमत देंगे, चार सौ क्विंटल गन्ना खरीदेंगे, किसानों के ऋण माफी करेंगे, युवाओं को कहते हैं कि हम नौकरी देंगे, वहीं <clears throat> लड़की हूँ लड़ सकती हूँ तो उसके लिए अलग से घोषणा पत्र जारी की जाती है। तो आम जनता से जुड़े हुए, चाहे नौजवान हो, चाहे वो महिलाएं हो, चाहे वो किसान हो, चाहे वो मजदूर हो, उसके लिए कार्य योजना बनाई जा रही है। तो हम आम जनता को सामने रख के लड़ाई लड़ रहे हैं। ये लोग धर्म के आड़ में सत्ता पाना चाहते हैं, जाति के आड़ में सत्ता पाना चाहते हैं। ये जनता के लिए कुछ नहीं करना चाहते और जनता के लिए किया भी कुछ नहीं है।
लेकिन हमने देखा कि छत्तीसगढ़ का मॉडल किसी से छुपा हुआ नहीं है, चाहे गरीबों को धान देने की बात हो, अनाज देने की बात हो, अनाज खरीदने की बात हो, गोबर के माध्यम से उनको लाभ देने की बात हो, युवाओं को रोजगार देने की बात हो, महिलाओं को मजबूत करने की बात हो, तमाम ऐसी योजनाएं लेकर आप आए हैं। और, और उस मॉडल को हमने देखा है कि लगातार पार्टी आलाकमान के बड़े-बड़े नेता बताते हैं कि छत्तीसगढ़ का मॉडल चाहिए तो हमको वोट दीजिए। उत्तर प्रदेश में कैसे इसको लागू करवाएंगे?
बिल्कुल यही कांग्रेस का रास्ता है। गांधी ने श्रम को सम्मान किया। गांधी जी किसान आंदोलन किए, नेहरू जी किसान आंदोलन किए, सरदार किसान आंदोलन किए और श्रम को महत्व उन्होंने दिया, बुनकरों को महत्व दिया, चरखा हथियार बन गया आज़ादी का। और गांधी जी दलितों के मोहल्ले में रहते थे, वहाँ सफाई करते थे, मैला सर पे ढोते थे, मरे हुए जानवर के खाल उतारने का काम करते थे। इसका मतलब यह है कि श्रम को सम्मान करने का काम गांधी ने किया और यही रास्ता कांग्रेस का है, जो श्रम करते हैं उसका सम्मान। और भारतीय जनता पार्टी है वो श्रम करने वाले शोषण क-, जो कर रहे हैं उसकी पार्टी है ये, और उनको आगे बढ़ाते हैं। ये अंतर कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी में।
छत्तीसगढ़ के यशस्वी मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel जी हमसे खास बातचीत कर रहे थे। वीडियो जर्नलिस्ट सुभाष के साथ मोहित राज दुबे, न्यूज़ स्टेट, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, दिल्ली।